Hello members, welcome back to own channel stock market funda में। अब देखो यहाँ पे मैंने पार्ट वन रख दिया होगा, नहीं देखे जाके जरूर देखेगा। एंड सबसे बड़ी बात, सेंसेक्स ने ऑल टाइम हाई लगाया है। फिर यहाँ पे निफ्टी, ठीक है, निफ्टी ऑल टाइम हाई के नजदीक है और बैंक निफ्टी वापस ऑल टाइम हाई लगाया है। और आज देखोगे एफआई ने खरीदारी वापस की है। तो देखो definitely Nifty, bank Nifty, Sensex continuously ऊपर जा रहे हैं, लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत है रिटेल निवेशक के पोर्टफोलियो। लेकिन देखो एसएमएफ ने बोला था कि यहाँ पे मार्केट में फरवरी तक यहाँ पे सब कुछ ठीक हो जाएगा, आपके मिड कैप्स वापस ऊपर जाना स्टार्ट हो जाएंगे। जैसे निफ्टी 1500 पे था, 15,100, तभी बोला था कि भाई मार्केट, एसएमएफ बोला कि मार्केट नीचे तो नहीं जाना चाहिए, वहीं से रिबाउंड हुआ, ऑल टाइम हाई पे मारा। कोई पूछ रहा था कि सर दिवाली तक ऑल टाइम हाई मारेगा, मैंने बोला दिवाली नहीं, जस्ट उसके बाद कुछ एक दो महीने के अंदर ऑल टाइम हाई मारेगा। क्या बोला था कि नहीं बोला था, डेफिनेटली वीडियो के कमेंट में मेंशन कर सकते हैं, ओके। लेकिन मैं आपको एक बात और बताना चाहूंगा, वापस बताऊंगा, ठीक है, पार्ट टू मेरा हमेशा इंपॉर्टेंट रहता है फोकस करना। देखो इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपके मिड कैप्स अभी चलना स्टार्ट हो सकते हैं एज पर माई एनालिसिस। मैंने आपको बहुत बार कंटिन्यूअसली बताया रिसेंटली, ठीक है, पिछले एक या डेढ़ महीने से मैं आपको यही बता रहा हूं कि आपके मिड कैप्स चलने वाले हैं, मिड कैप्स चलने वाले हैं, ओके। उसका बड़ा रीजन पता है क्या है? देखो यहां पे ये एक फॉलिंग वेज पैटर्न था, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे, और ये ब्रेकआउट हुआ है, यहाँ पे सपोर्ट लेने की कोशिश की है, यहां से एक बड़ी मोमेंटम हो सकती है और आपके mid caps all time high मार सकते हैं। तो मैं आपको ये बताना चाह रहा था कि अभी आपको कौन से स्टॉक में फोकस करना चाहिए, तो कि IT PACS. कौन से मेंबर्स? IT PACS में यहाँ पे जैसे कि देख सकते हैं IT stocks को एवरेज या ऐड करना स्टार्ट करो जिसके पास है। स्पेशली फोकस रखो एलटीआई, एलटीटीएस, इन्फोसिस, वैसे स्टॉक को फोकस रखो, टीसीएस, ठीक है, उसमें बहुत बड़ी मोमेंटम आनी स्टार्ट हो सकती है। तो IT PACS पे सबसे पहले फोकस करना, बात समझ में आ रही है। एंड सेकंड स्टॉक अगर फोकस करना है बीपीसीएल, मैंने आपको ऑलरेडी दिवाली पिक दिया था, इसको भी फोकस करना। ये ब्रेकआउट, मैं ऐसा बंदा था कि फॉलिंग मार्केट में बोलते हैं ना कि भाई फॉल हो रहे स्टॉक को छेड़ना नहीं चाहिए, पैर पे कुल्हाड़ी होती है, मैं बहुत बार बोलता हूं, लेकिन ये मुझे पता था ये सपोर्ट है, यहां से बाउंस बैक करेगा। देखो यहां से बीपीसीएल मोमेंटम करना स्टार्ट कर चुका है, इसको भी फोकस करना, पोजिशनली लॉन्ग टर्म के लिए बहुत अच्छी मोमेंटम हो सकती है, ठीक है। लेकिन फटाफट यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर डिस्कशन कर लेते हैं, न्यूज डिस्कशन कर लेते हैं और मेरे भाई बंधु की क्वेरीज डिस्कशन कर लेते हैं, ठीक है। चलिए पॉइंट पे आ जाते हैं। देखो world beating Sensex break many records today. आज पूरे ग्लोबल मार्केट डाउन है, स्टिल ऑल टाइम हाई के नजदीक नहीं है, लेकिन हमारा Indian market Sensex all time high, bank Nifty all time high, Nifty near by all time high, हालांकि मिड कैप नहीं है, वो आ जाएंगे।
अब देखो आज एफआई ने खरीदारी की है बहुत टाइम के बाद, आप बोल सकते हैं almost one week near by यहाँ पे एफआई ने सेलिंग की, आज खरीदारी की है, चांसेस है कल निफ्टी गैप अप या ऊपर जा सकता है। अब सुनो ध्यान से, आपको कौन कौन से स्टॉक एवरेज करने हैं, ऐड करने हैं, वो मैं आपको बता देता हूं ताकि कोई रिटेल निवेशक को कंफ्यूजन ना हो। हम लोग सभी स्टॉक डिस्कशन करेंगे, ठीक है। मान लो आपके पास कोई स्टॉक नहीं है कि सर मेरे पास ये सभी स्टॉक नहीं है तो मैं क्यों सुनूं? भाई सुनो, कभी-कभी काम आ जाते हैं, शायद आपके काम आ जाएगा कोई अच्छे रिटर्न देने के लिए। और बीकाजी की मेरा लॉजिक सुनना आपके काम आ सकता है, ठीक है। सबसे पहला लॉरेस लैब कंसीडर करते हैं। देखो इन लोगों ने 26% का स्टेक लिया है इथान एनर्जी के अंदर 52 रुपीज की प्राइस पे। देखो लॉरेस लैब क्वालिटी कंपनी है, लेकिन ऑलरेडी बहुत मोमेंटम करने के बाद ये स्टॉक यहाँ पे टाइम स्पेंड कर रहा है, नीचे जा रहा है। मैं हमेशा बोलता हूं कि चलती गाड़ी में चढ़ते हो ना आप लोग, जो बिग रन करता है वो बड़ा क्रैश भी करेगा ही करेगा करेगा, उसका क्या उसका फादर भी करेगा। आरवीएनएल भले आपको आज दिखाई दे मोमेंटम करने वाला, एक टाइम ऐसा है कि 2 साल मोमेंटम नहीं करेगा, जैसे कि आईआरसीटीसी नहीं किया, आईईएक्स रन करने के बाद नहीं किया, बहुत सारे स्टॉक्स है रन करने के बाद वो फंस जाएंगे, ठीक है। रिटेल निवेशक को फंसा के ट्रेडर्स प्रॉफिट बुक कर लेंगे। तो एक बात गांठ बांध लेना, जो मोमेंटम कर रहे हैं आज आरवीएनएल, आईआरएफसी, हुडको फुडको जो भी है, भले अभी शॉर्ट टर्म में मोमेंटम हो, मोमेंटम लेके निकल जाओ, लॉन्ग टर्म के लिए पकड़ के बैठ मत जाना, क्योंकि मेरा वीडियो अगर नहीं सुनोगे छाती ठोक के बोलूंगा फंसोगे, बहुत खराब फंसने वाले हो, ठीक है। तो वीडियो सुनना, ऐसे में बोल रहा है भाई रिटेल निवेशक को बचाने की हमेशा मैं ट्राई करता हूं, ओके। बात रही यहाँ पे लॉरेस लैब की, तो ये न्यूज पॉजिटिव है। अब सुनो ध्यान से, मेरे एक व्यूअर है, ठीक है, मुझे व्हाट्सएप में कमेंट्स करते रहते हैं कि सर अभी लॉरेस लैब में क्या करूं, मैं ऊपर के लेवल से फंस चुकी हूं, ठीक है। मैंने उनको बोला कि भाई अभी यहाँ पे जो स्विंग है ना 400 का, वो एक सपोर्ट है, स्टॉप लॉस है, ऐसे हो तो उसको पकड़ के बैठो, अगर ब्रेक होता है तो एग्जिट कर लेना, ठीक है। उनका पॉइंट क्या था कि यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए अ, अगर दूसरे स्टॉक में प्रॉफिट मिले तो मैं इसको बेच के वो ट्राई कर लेती हूँ, ठीक है। मेरे हिसाब से अभी के लिए 400 पे सपोर्ट है, अभी बेचो मत। न्यूज पॉजिटिव, अगर यहां से सपोर्ट लेके बाउंस बैक किया तो बड़ा बाउंस बैक आ सकता है, तो फिर इसमें प्रॉफिट करो या और कोई स्टॉक में प्रॉफिट करो, सेम ही है, ठीक है। उल्टा ये तो पता है कि आप ये स्टॉक बॉटम पे है अभी के लिए, ओके। अब पूछो सर मैं एवरेज या फ्रेश बाय करूं, तो मैं एवरेज की ना बोलूंगा, फ्रेश बाय की ना बोलूंगा। एवरेज कब करनी है, जब ये स्टॉक यहां पे 500 के ऊपर जाता है तब एवरेज करना है, अभी के लिए नो एवरेज, ठीक है। बाकी कल मोमेंटम कर सकता है। अब देखो बीकाजी का सुनो ध्यान से, मैंने आपको रिटेल निवेशक को बोला था कि बीकाजी मेरे हिसाब से प्रॉफिट बुक कर लेना, ठीक है, ओवर वैल्यूड है, प्रॉफिट बुक कर लेना। अगर प्रॉफिट बुक किया बहुत पॉजिटिव बात है, नहीं किया है तो भी पॉजिटिव है, क्योंकि यहाँ पे गोल्डमैन सैक ने यहाँ पे कुछ स्टॉक को परचेस किया है। देखो बात समझो, ये टेम्पररी प्रॉफिट, अ, परचेज होता है, बाद में स्टॉक प्रॉफिट बुक करता ही करता है, ठीक है। तो इतना पॉजिटिव मत रहना बीकाजी के अंदर, ठीक है। ये तो मैंने आपकी अच्छे लिए, अच्छे के लिए बोला था कि भाई प्रॉफिट बुक कर लेना, वरना फंसोगे और फिर रोड में बैठोगे, उससे बेटर तो प्रॉफिट बुक कर लो। लेकिन मैं क्या समझने वाला था वो समझो, मैं यहाँ पे लिख देता हूं, ठीक है।
सी यहाँ पे देखो, समझो बात को, मैंने आज बीकाजी को बेचा है। मैं आईपीओ में नहीं अप्लाई किया था, लेकिन जैसे कि मैंने आपको बोला था कि हमेशा एक बात गांठ बांध लेना कि अगर तीन चार दिन के बाद जो नए रिटेल निवेशक है वो ध्यान से सुने, क्योंकि पुराने वाले को मालूम है, अगर कोई आईपीओ आता है तीन चार दिन के बाद आईपीओ की हाई क्रॉस करता है, आईपीओ का हाई क्रॉस करता है, स्टॉक में एंट्री पॉसिबल है और अच्छे रिटर्न देके जा सकता है। ठीक है, तो मैंने क्या किया था, कल यहाँ पे स्टॉक को अपर सर्किट में बाय किया था। अब ये स्टॉक सर्किट में चला गया था, मुझे बाद में पता चला, तो मैंने ऑर्डर प्लेस कर दिया सर्किट के अंदर। ठीक है, अब सडनली एग्जीक्यूट हो गया, सेकेंड डे को स्टॉक दस परसेंट की सर्किट, मैंने आज वैसे बेच दिया स्टॉक को दस परसेंट प्रॉफिट बुक करके आज बेच दिया। ठीक है, तो ध्यान में क्या रखना है, हमेशा गांठ बांध लेना कि स्टॉक अगर यहाँ पे ऊपर जाता है चार पांच दिन, ठीक है, आईपीओ के बाद का अगर कभी भी हाई क्रॉस करता है तीन चार दिन के बाद, तो स्टॉक में एंट्री पॉसिबल है। लेकिन एक बात यह भी समझना कि थोड़ा रिस्की होता है। ठीक है, जब तक आपको एक्सपीरियंस ना आ जाए तब तक क्वांटिटी कम रखना, एक्सपीरियंस आने के बाद आपको अच्छे रिटर्न मिल सकते हैं जैसा कि मुझे मिले हैं। समझ रहे हो? मैं व्हाट्सएप मेंबर्स को ये फॉरवर्ड क्यों नहीं करता, क्योंकि हाई वॉलेटाइल स्टॉक है। मैंने इस माई ट्रिप की कोशिश की थी, मैं सीरियसली बोलता था परसों, लेकिन स्टॉक इतना वॉलेटाइल था कि स्टॉप लॉस हिट कर गया। ठीक है, तो मैं नहीं चाहता था कि इसमें भी ऐसा कुछ हो, तो मैं लॉस, मैं जानता हूं मैं लॉस हैंडल कर सकता हूं, सभी हैंडल नहीं कर सकते। तो ये स्टॉक मुझे दस परसेंट का प्रॉफिट देके गया। अब भले ये स्टॉक कल ऊपर जाए, ये फाड़ के रिटर्न दे, मेरा दस परसेंट का प्रॉफिट एक दिन का हो गया। अब अगर किसी के पास है तो मैं आपको बोलूंगा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रखने रख सकते हैं। कल अगर गैप अप ओपन हुआ, मैं तो ये सजेस्ट करूंगा मोमेंटम ट्रेडर्स एग्जिट कर लेना। बाकी स्टॉप लॉस रखना है 364 का स्टॉप लॉस रखिएगा। अगर ब्रेक, अगर पांच मिनट इसके नीचे क्लोजिंग रहता है तो एग्जिट, बाकी चांसेस है स्टॉक 385, 89 तक जा सकता है ये स्टॉक। 400 पे रेजिस्टेंस है, फ्रेश बाई नहीं करनी है, ये रिस्की ट्रेडर्स के लिए है। टाटा कंज्यूमर, अब देखो टाटा कंज्यूमर यहाँ पे बिस्लेरी, I am sure आपने पानी की बोतल बिस्लेरी का नाम सुना होगा। ठीक है, डिस्कशन हो रहा है और इससे यहाँ पे सात, सेवन थाउजेंड करोड़ में यहाँ पे खरीदने की बात की जा रही है। I think acquire हो भी चुका होगा। ठीक है, टाटा कंज्यूमर उसी की वजह से आज यहाँ पे दो तीन परसेंट कुछ ऊपर था। लेकिन रिटेल निवेशक पता है क्वेश्चन क्या पूछते हैं, सर इसकी वजह से मैं स्टॉक में फ्रेश खरीदारी करूँ क्या? देखो न्यूज की वजह से कोई भी एले पहले गेले स्टॉक में एंट्री नहीं करनी चाहिए, भले स्टॉक आज दो परसेंट ऊपर हो या तीन परसेंट ऊपर हो। ठीक है, इससे अच्छा तो अगर आप IT stock में एंट्री करते हैं तो ज्यादा बेटर रिटर्न मिलते हैं इन टर्म्स ऑफ कोई पर्टिकुलर न्यूज में आप घुसो, समझ रहे हो? या फिर जो मैंने आपको बताया बीकाजी वाला वो लॉजिक, दस परसेंट प्रॉफिट मिले, क्या इसमें दस परसेंट मिल सकते हैं? नहीं मिलेंगे। तो ऐसा लॉजिक सुनो, समझो, फ्यूचर में कैश सेगमेंट में इतना प्रॉफिट है कि कोई पप्पा ऑप्शन में आपको नहीं दे सकता। मैं जो कैश सेगमेंट में जितना मैं कॉन्फिडेंस हूं ना, इतना कोई यहां पे कॉन्फिडेंस नहीं होगा स्टॉक में।
ठीक है, मेरा कॉन्फिडेंस इतना कभी-कभी हो जाता है, हालाँकि एक दो बार मिस हो जाता है डेफिनेटली, मैं ना नहीं बोलता, लेकिन मेरा कॉन्फिडेंस मोस्टली स्टॉक्स में ऐसा होता है कि अगर डाउ जोन्स गिरा भी, मान लो क्रैश भी हो गया, ठीक है, तो 90% के चांसेस है कि स्टॉक मेरे नेक्स्ट देखो जो बीटीएसटी में देता हूं वो स्टेबल ओपन होंगे या गैप डाउन में भी स्टॉक वापस 5-6% ऊपर जाएंगे। ठीक है, तो मैं इतना कॉन्फिडेंस होता हूं, मेरे स्टॉक्स ऐसे होते हैं हाई बीटा स्टॉक्स। तो ऐसा कॉन्फिडेंस अगर बिल्डअप करना है, मेरे वीडियो सुनना, जैसे बीकाजी में मैंने बोला था वैसे ही आपको फ्यूचर में काम आ सकता है। अगर बीकाजी मान लो आज यहाँ पे निफ्टी क्रैश भी होता तो भी मेरा बीकाजी यहाँ पे मेरे को प्रॉफिट देके जाता 2 से 5% का, इतना मैं गारंटी था। समझ रहे हो बात को? ऐसा कॉन्फिडेंस आना चाहिए आप लोगों के में, और उसी की वजह से मैं वीडियो के माध्यम से आपको लॉजिक समझाता हूं। और ये लॉजिक कोई पापा मम्मी आपको यहाँ पे 1 मिलियन व्यूज भी आते हैं वो भी आपको यहाँ पे ये लॉजिक नहीं सिखा पाता, ये छाती ठोक के बोलूंगा। ठीक है, कोई अगर माइका लाल है सिखा दे, मैं आपको मान, मैं बात मान जाऊंगा। ओके, अगर कोई सिखाएगा तो मेरे से सुन के ही सिखाएगा वो। और आखिरी बात देखो, मैं पता है ये जो लॉजिक सिखाऊं ना, मैं प्रैक्टिकल करके सिखाऊं, मैं ना मैं, मैं किसी न्यूज़ को सुना हो या मैंने कोई बुक्स ऐसी पढ़ी है, मेरा जो एक्सपीरियंस है उसी के हिसाब से बोलता हूं, समझ रहे हो? चलो अगले पॉइंट पे आ जाते हैं, पॉलिसी बाजार। अब देखो पॉलिसी बाजार में बहुत बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ है रिटेल निवेशक को, जिन लोगों ने मुझे पूछा था। अब न्यूज़ क्या है वो मैं आपको समझाता हूं, लेकिन स्टॉक आज यहाँ पे 11% जंप किया है, स्टॉक कंटिन्यूअसली मोमेंटम कर रहा है पॉलिसी बाजार। और न्यूज़ ये है कि इसके अंदर इन्वेस्टर नए आए हैं, स्टॉक के अंदर खरीदारी हुई है बल्क डील के जरिए। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं आपको बताना चाहूंगा पीबी फिनटेक यहाँ पे, ठीक है, 400 के भाव पे यहाँ पे 34 लाख शेयर्स कुछ बाय की है W F Asian smaller companies ने, ठीक है, न्यूज पॉजिटिव है। और उसके अलावा फिनटेक के, फिनो पेमेंट के अंदर ये अलग है, फिनो पेमेंट के अंदर यहाँ पे पर्टिकुलर कैबरी ग्लोबल ने यहाँ पे स्टॉक के अंदर स्टेक इंक्रीज किया है, ठीक है। तो दोनों स्टॉक फोकस करना, Fino payment and PB fintech को यहाँ पे फोकस करना, स्टॉक में मोमेंटम हो सकती है। अगर बात करने जाए कि सर मैं फ्रेश एंट्री करूं या एवरेज करूं, तो एक बार स्टॉक के चार्ट देख लेते हैं। देखो समझो, अभी भले स्टॉक की मोमेंटम आज हो गई 7% की, अब मेरे हिसाब से आप स्टॉक को एवरेज करना चाहते हैं कर सकते हैं। मैंने एक या दो दिन पहले बोला था कि स्टॉक को मोमेंटम आने दो, 600 तक जाने दो, ठीक है, जस्ट एक दो दिन पहले की बात है, ओके, शायद कल की बात होगी। लेकिन मैं ये वेट कर रहा था, मैं रिटेल निवेशक को फंसाना नहीं चाह रहा था, इसकी वजह से वेट बोल रहा था। या तो मुझे कोई बड़ा प्लेयर चाहिए था स्टॉक के अंदर कोई इन्वेस्ट करे, ठीक है, या स्टॉक के अंदर कोई वॉल्यूम्स आए, या फिर कुछ यहाँ पे टर्न अराउंड जैसी न्यूज हो बेस्ड ऑन द रिजल्ट, तो मैं बोल सकता था कि भाई स्टॉक को एवरेज करे, या फिर बड़ी मोमेंटम 600 तक की। अब यहाँ पे एक प्लेयर ने एंट्री की है तो मैं शायद बोल सकता हूं कि भाई हाँ थोड़ी क्वांटिटी एवरेज करना चाहते हैं, कर सकते हैं।
ठीक है, ये सेफ्टी के लिए हो जाता है। बाकी देखो ब्लाइंड तो कोई भी खेलता है, ठीक है, पत्ते में ब्लाइंड में भी प्रॉफिट होता है, और ब्लाइंड नहीं खेलो, देख के पत्ते खेलो, ठीक है, शेयर बाजार जैसे कि सट्टा बाजार होता है तो भी प्रॉफिट होता है अगर आप समझते हो तो, ठीक है। तो मैं ब्लाइंड नहीं खेलता कभी भी, जैसे कि बीकाजी हो गया, वैसे मैं ब्लाइंड जनरली नहीं खेलता, मुझे पता होता है तो मैं एंट्री करता हूं। क्लियर? अगली बात हो जाती है टेन परसेंट का स्टेक यहाँ पे बातचीत चल रही है CPCL यानी कि चेन्नई पेट्रो में और आईओसीएल के अंदर। तो न्यूज पॉजिटिव है चेन्नई पेट्रो के लिए, आईओसीएल के लिए। और कोई रिटेल निवेशक यस्टरडे मुझे पूछ रहा था चेन्नई पेट्रो का, तो मैं यहाँ पे एक बार डिस्कस कर लेता हूँ चेन्नई पेट्रो, ठीक है। अब आप क्या कर सकते हैं, मेरे हिसाब से अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो स्मॉल क्वांटिटी एवरेज कर लीजिएगा, फ्रेश एंट्री नहीं करनी है। स्टॉक वॉलेटाइल है, हाई बीटा है, मतलब इतना वॉलेटाइल है कि हाथ में आ सकती है, क्या हाथ में आएगी वो आपको पता है, ठीक है। तो हाँ, थोड़ा एवरेज करना चाहते हैं कर सकते हैं, मेरे हिसाब से स्टॉक में मोमेंटम हो सकती है, लेकिन मोमेंटम के लिए नहीं, पोजिशनली लॉन्ग टर्म के लिए की बात है। क्लियर? तो मेंबर्स ये सभी स्टॉक यहाँ पे न्यूज की वजह से फोकस में रह सकते हैं। अब क्वेश्चन आंसर लिए जाते हैं। देखो बात समझो, वापस बोल रहा हूं, मार्केट में मिड कैप्स मेरे हिसाब से तो मोमेंटम करनी चाहिए। अगर छोटा मोटा डीप आए तो पैनिक नहीं करना। बाकी आप अगर इंटरेस्टेड है, ठीक है, देखो हर एक का इंटरेस्ट अलग अलग होता है। मेरे हिसाब से आप एवरेज करना चाहते हैं, एवरेज स्टार्ट कर सकते हैं अगर कोई फिफ्टी फोर्टी परसेंट क्रैश है तो, ठीक है, सिवाय पेटीएम और डिलीवरी या नाइका के, मैं वो तीन स्टॉक अवॉइड करूंगा क्योंकि कचरे स्टॉक है मोस्टली। अभी यहाँ पे सर ने पूछा था कि सर अदानी विलमार पे वीडियो बनाओ या सर क्या करें, समझ में नहीं आ रहा है। ओके, देखो मुझे दो तीन क्वेश्चन आए अदानी विलमार पे, एक अदानी ट्रांसमिशन पे क्वेश्चन आया है, ठीक है, और दूसरा अदानी एंटरप्राइज पे आया है। ओके, देखो बात समझो, अभी कोई इस, देखो इसका कोई सॉल्यूशन है नहीं, ठीक है। कभी कभी हो जाता है। मुझे मुझे क्वेश्चन ऐसा आया था कि सर मेरे चार स्टॉक पॉजिटिव है, तीन स्टॉक नेगेटिव है, मार्केट ऑल टाइम हाई पे है, आप बकवास एडवाइस देते हैं। भाई बकवास की बात नहीं है। आपको क्या लगता है कि अगर आप यहाँ पे मान लो इंडियन क्रिकेट टीम आप चूज करते हैं, ठीक है, सिलेक्टर है, इंडिया के टॉप सिलेक्टर है, तो क्या सभी लोग यहाँ पे सेंचुरी मारेंगे? खुद सोचो, अगर कोई भी आप टीम चूज करते हैं, इवन ऑस्ट्रेलिया की टीम होती है, क्या सभी लोग सेंचुरी मारते हैं? क्या सभी बॉलर होते विकेट लेते हैं क्या? भले आपने अच्छी टीम चूज की है, अब भले आप सिलेक्टर है, समझ रहे हो बात को, तो कभी-कभी ऊपर से नीचे हो जाते हैं, तो ऐसा नहीं कि सभी स्टॉक आपके चलेंगे। थोड़ा माइंड यूज करो, ठीक है, पांच साल के छोटे बच्चे नहीं हो आप लोग, समझ रहे हो। अगर आप एग्जाम में जाते दो तीन पेन लेके जाते, बॉल पेन या पेंसिल लेके जाते, क्या आप एक पेंसिल पे भरोसा नहीं करते?
समझ रहे हो बात को? थोड़ा माइंड ओपन करो, पाँच साल के बच्चों तेरे बंद बनो। ओके, अगला हो जाता है कि सर ए डब्ल्यू एल में क्या करना चाहिए, तो मेरे हिसाब से अभी साइडवेज है, देखो साइडवेज तो रहने वाला है, ये मोमेंटम करेगा तो एक साथ बड़ी मोमेंटम करेगा। जैसे कि यहाँ पे मोमेंटम की थी 500 का स्टॉक 800 पे चला गया था, अभी कोई मोमेंटम नहीं है, कोई फलाना ढिमकाना। मुझे क्वेश्चन करा था कि सर अदानी पावर में ये पॉजिटिव न्यूज़ है टाटा पावर की, और किसी ने वीडियो बनाया था पंद्रह हज़ार बीस हज़ार व्यूज आ गए थे, भाई वो पेलने वाले पेलेंगे, ठीक है ना, मतलब कुछ भी पेलते रहते हैं, उसकी वजह से क्या स्टॉक ऊपर जाएगा? अगर जाना होता तो पहले चला जाता। अदानी ग्रुप कभी भी ऐसे न्यूज़ पे मोमेंटम नहीं करते, वो अपने मन के मालिक है अदानी ग्रुप, समझ रहे हो ना। तो जो भी फालू तालू न्यूज आए कोई आपको फोकस नहीं करनी है अभी के लिए, सिर्फ ये समझो कि अदानी ग्रुप्स में प्रॉफिट बुकिंग है, कहां जाके रुकेगी कहना मुश्किल है, लेकिन अभी ऑलमोस्ट मेरे हिसाब से सभी स्टॉक सपोर्ट पे है। अगर बेचना है बेच सकते हैं, नहीं बेचना है नहीं बेच सकते हैं, अभी मैं क्या बोल सकता हूं, समझ रहे हो ना बात को। ओके, इन्फोसिस भी स्टॉक क्वालिटी स्टॉक भी ऊपर से नीचे आता है, उसमें कोई पैनिक नहीं करता, उसमें एवरेज करने की सोचते हैं, लेकिन ए डब्ल्यू एल नीचे आता है सब पैनिक करने लग जाते हैं, ठीक है। अभी उसमें कोई, अभी कोई आउटपुट नहीं है, कोई आंसर नहीं है, कोई एक्सक्यूज नहीं है। ओके, अब देखो सपोर्ट पे है स्टॉक का 600 पे सपोर्ट है, मैक्सिमम सपोर्ट 545 पे है। अगर ये ब्रेक हुआ तो फिर स्टॉक का कुछ नहीं हो सकता, लेकिन हाँ अभी सपोर्ट पे मेरी उम्मीद टूटी नहीं है और मेरे हिसाब से स्टॉक टाइम स्पेंड करेगा, 2-3 महीने लगेंगे A W L, Adani transmission, Adani green, और बाद में ऊपर जा सकते हैं, ठीक है। ये निफ्टी के साथ चलने वाले नहीं है, ये गांठ बांध लेना। TATA ELXSI, sir TATA ELXSI में अभी एवरेज कर सकते हैं या फ्रेश एंट्री लॉन्ग टर्म के लिए कर सकते हैं। देखो जैसे कि मैंने बोला दूसरे आईटी स्टॉक्स में फोकस करो। टाटा एलेक्सी एक ओवर वैल्यूड स्टॉक है, ठीक है। आ, ये ऐसा स्टॉक है कि देखो पूरा आईटी स्टॉक ऊपर जा रहा था लेकिन टाटा एलेक्सी नीचे। ये क्लियर दर्शा रहा है कि बड़े प्लेयर इंटरेस्टेड नहीं है और आप बाई करो नहीं करो कोई फर्क नहीं पड़ता। एफआई क्या करते हैं वो देखना पड़ता है आप लोगों को, ठीक है। मैंने उसी की वजह से इन्फोसिस आपको बार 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 बोला है कि इन्फोसिस को फोकस करो। ये मेरा दिवाली पिक का भी स्टॉक है, ठीक है ना। ये आप देखोगे और नया हाई पे जा रहा है। आईटी स्टॉक्स में दूसरे स्टॉक को फोकस करो। टाटा एलेक्सी मेरे हिसाब से और नीचे आएगा और ये स्टॉक मेरे हिसाब से 6000 को ये टेस्ट करने जा सकता है, ये गांठ बांध लेना। तो अगर पुल बैक आए नल्ला पुल बैक समझ लेना स्टॉक को। आईटी स्टॉक्स जैसे कि बोला इन्फोसिस को ट्राई कर लेना, टीसीएस, एलटीआई को स्टॉक को फोकस कर सकते हैं। किसी ने पूछा था कि सर ट्राइडेंट को एवरेज करे क्या यहाँ पे? देखो भाई ये डेफिनेटली बात आपकी सही है कि मार्केट में इंडियन मार्केट ऊपर जा रहे हैं, ठीक है, कुछ बड़ा गेम है, गेम तो लग ही रहा है, ठीक है, अभी कुछ ज्यादा नेगेटिव नहीं बोल सकते, लेकिन हाँ गेम तो कुछ लग रहा है।
TATA ELXSI में करेक्शन आ सकता है, बिरला सॉफ्ट में एवरेज करना चाहते हैं थोड़ी बहुत एवरेज कर सकते हैं। और हाँ, लक्ष्मी ऑर्गेनिक में थोड़ी एवरेज करना चाह कर सकते हैं, लेकिन शॉर्ट टर्म में नो मोमेंटम, ये बात गांठ बांध लेना लक्ष्मी में, ठीक है। पेरा मोमेंट, पेरा केबल साइडवेज है अभी के लिए, अच्छी मोमेंटम की है लेकिन साइडवेज है। ट्राइडेंट की मुझे यहाँ, यहाँ पे है कमेंट, देखो ट्राइडेंट यस एवरेज करना चाहते एवरेज कर सकते हैं, मेरे हिसाब से बजट में इसका कुछ पॉजिटिव आ सकता है ट्राइडेंट का, ठीक है। अभी के लिए नो मोमेंटम, अगर मोमेंटम के लिए देख रहे हैं कि सर दो तीन महीने में मुझे पच्चीस परसेंट रिटर्न मिल जाएंगे, निफ्टी ऊपर जा रहा है, निफ्टी पचास परसेंट की रिटर्न दे रहा है फ्रॉम द करंट लेवल, लेकिन ट्राइडेंट नहीं दे रहा है तो अवॉइड कर लेना, ठीक है। तो निफ्टी को देख के ट्राइडेंट में एंट्री करना तो मत कर लेना भाई, ये बात गांठ बांध लेना। ये ट्राइडेंट निफ्टी नहीं है कि भाई निफ्टी ऊपर जाएगा तो ट्राइडेंट भी ऊपर जाएगा, ओके। देखो ये पेनी स्टॉक है, ठीक है, ब्लाइंडली एंट्री मत करना, ओके। निफ्टी ऊपर जाए कि सर मेरा स्टॉक क्यों नहीं ऊपर जा रहा, तो ये सवाल मत पूछना। अगर आपको ये सवाल आते तो फिर निफ्टी में इन्फोसिस रिलायंस ले लेना, वो ऊपर जा सकते हैं, पॉसिबिलिटी के चांसेस हैं, क्लियर। लेकिन Trident for the long term yes, ये ट्राई करना चाहते कर सकते हैं। एक आखिरी क्वेरी ले लेते हैं नाहर पॉली की, अगर क्वेश्चन थे नाहर पॉली के। देखो नाहर पॉली सेम कैटेगरी का है, अभी साइडवेज है, टाइम स्पेंड करेगा बाद में ऊपर जाएगा, तो नो फ्रेश एंट्री अभी के लिए, अगर है तो होल्ड कर सकते हैं, नो एवरेज, स्टॉक को वेट एंड वॉच कीजिएगा, ठीक है। थ्री फोर्टी के ऊपर जाते हैं फिर स्टॉक में एवरेज करना चाहते हैं कर सकते हैं, अभी नो एवरेज, क्लियर। तो मैं बस most of the query sort out कर दी है। और देखो अगर व्हाट्सएप ग्रुप का ज्वाइन करना है डेफिनेटली हमारी पेमेंट मेंबरशिप ले सकते हैं, काफ़ी अच्छी कॉल्स प्रोवाइड करें। अगर इंटरेस्टेड है निफ्टी बैंक निफ्टी के, मैं जनरली अभी के लिए निफ्टी के मंथली कॉल्स दे रहा हूँ, मंथली एक्सपायरी के, काफ़ी अच्छे मोमेंटम करते हैं, इंटरेस्टेड है ज्वाइन कर सकते हैं, क्लियर। और बाकी की भी अपडेट्स यहाँ पे टेलीग्राम में प्रोवाइड करता रहता हूँ। आईआरएफसी के बारे में थर्टी फर्स्ट टारगेट अचीव हो चुके हैं, एनबीसीसी मोमेंटम कर सकते हैं, फ्री बीटीएसटी कॉल के लिए ट्राई कर सकते हैं, या फिर हमारी लिंक से डीमेट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। एंड देखो फ्री टाइम के अंदर हमारे वीडियो देखिए, काफी तक इंटरेस्टिंग है, पसंद आएंगे। मेटल स्टॉक्स में मोमेंटम मेरे हिसाब से अभी स्टार्ट हो सकती है और गोल्ड माइन स्टॉक्स चेक कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।